आज की वीडियो में हम devil's backbone plant को cutting से grow करने जा रहे हैं ये मैंने cutting ले ली हुई है 4-5 inches की cutting आप ले ले ये enough है इसे cutting लगाने के लिए इसके नीचे के leaves remove कर दें जितना area मटी में जाना है वो लीव कर दें बाकी leaves उनको रहने में 1-1.5 inches जो है वो आप इसको मटी में लगाएंगे 1-1.5 inches काफी है मटी में लगाने के लिए इसको लगा दें ठीक हो इस तरह से साइड से प्रेस कर दें और आ देखेंगे तो जो है वो 20 days हो गया है वो cutting लगाए हुए हम उसका result भी देखते हैं कि क्या है यह मेरे पास cutting लगी भी थी जो मैंने devil's backbone की पहले लगाई थी अभी हम softly जो है इसकी मटी को side से dig करेंगे और निकाल के देखेंगे कि इसने अपनी rooting start की है कि नहीं तीन weeks के बाद जो है वो हमेंसे check करने जा रहे हैं यह जो मैंने already cutting लगाई हुई थी यह आप देख सकते हैं कि इसने rooting start कर ली हुई है यह इसकी roots है rooting start कर ली हुई है तो यह हमारे पास जो है वो new plant ready हो गया है और आप इसे जो है वो भी बड़े pot में भी shift कर सकते हैं अगर इस तरह decoration के लिए आप इसे जो है वो कप अगैरा में लगाना चाहें तो वो भी लगा रहने दें वो भी ठीक है